वेल्कम फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर हम लोग माउथ ओर्गन की क्लासिस कर रहे थे माउथ ओर्गन हम लोग सीख रहे थे लेकिन कुछ लोगों के मेल्स हम लोगों के पास आये हैं कुछ लोगों के कमेंट्स हम लो करते हैं आज मैं आपको पर कैसे बजाते हैं कि सारे घामा। चलिए व freshmen करते हैं तो चलिए सुरूबाट करते हैं हम लोग आज के फर्स्स लेशन का तो सार्वर갈 याई अपने फर्स्स की से गहां कOR करना है अपनी फॉर्स्ट फिंगर से यह आपकी फॉर्स्ट फिंगर है सा रे सेकंड फिंगर ग थम मा फॉर्स्ट फिंगर पा सेकंड फिंगर धा थर्ड फिंगर नी थम सा फॉर्स्ट फिंगर फिर से देखिए सा फॉर्स्ट फिंगर रे सेकंड फिंगर ग थम मा अब हम इसका descending order करेंगे से म्लोग आएए उसी फिंगर से वापस जाएंगे साह फिंगर नी थम ढतर्ड फिंगर पा सेकंड फिंगर मा फिंगर गा सेकंड फिंगर दो तो मैं आपको एक बार इसको पूरा बजा करें दिखाता हूं असेंडिंग और डिसेंडिंग और तो फ्रेंड्स यह सरगम है हम लोगों की कीबोर्ड पे बजानी है आप लोग इसका प्रेक्टिस करिए फिर मैं आपको इसका एक्सरसाइज बताता हूं अब हम लोग आते हैं इसकी सेकंड एक्सरसाइज पर सेकंड एक्सरसाइज में हम लोगों को सेम नोट्स को दो दो बार दबाना है कैसे मैं आपको बताता हूं देखिए अब डिसेंडिंग और अप्र j 01 लोग इसकी थर्ड एक्सराइज करते मेन हमное इसको तीन बार करना है यह आपकी फिंगर प्रेक्टिस के लिए बार के लिए थाकि आपकी फिंगर की बोर्ड पर चलने लगे तो देखे थर्ड एक्सराइज औली है स्टेंग और अब फ्रेंड्स हम लोग इसकी फॉर्थ एक्ससाइज पर आते हैं फॉर्थ एक्ससाइज में हम लोगों को तीन नोट बजाने हैं उसके बाद हम लोगों को एक नोट पीछे जाना है और वहां से फिर हम लोगों को तीन नोट आगे चलना है फिर देखिए गामा पाव हम जाएंगे और तीन चलेंगे अब इसका डिसेंडर रगॉर्डर सानी तो फ्रेंड्स चार एक्सरसाइज मैंने आप लोगों को बताई आप लोग इसका प्रैक्टिस करिए फिर हम लोग नेक्स क्लास में नई एक्सरसाइज के साथ और कुछ गानों के साथ हम लोग फिर से हजीर होंगे तब तक के लिए धन्यवाद नमश्कार भाई